ये देखिए, एकदम टेस्टी यम्मी पालक की muthia, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। आप पास से भी देखिए, दिखा रहे हैं हम आपको कि कितनी यम्मी लग रही हैं। बच्चे तो बिल्कुल मांग मांग कर खाएंगे, चाहे बच्चे हों या बड़े, सबके सब मांग कर खाएंगे। तो आज बनाइए हमारे स्टाइल में पालक की muthia. तो ये देखिए, हमने ले ली है दो कटोरी पालक, एक कटोरी लहसुन, प्याज, अदरक और मिर्च का हमने महीन काट लिया है, बारीक काट करके रख लिया है। और एक कटोरी हमने लिया हुआ है बेसन, और इसमें हम आटा भी ऐड करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि हमें कैसे बनाना है। ये एक ले लिया है बड़ा बर्तन, जिसमें हमने डाली पालक, दोनों कटोरियों का पालक ऐड कर लिया है, लहसुन, प्याज, अदरक, मिर्च का ये जो हमने महीन काट के रखा था चॉप करके, उसको ऐड किया हुआ है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना आटा, जो कि देखिए हाफ कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो इसको हमने सारा का सारा ऐड कर लिया है। ये बेसन जिसको हम हाफ ऐड करेंगे। अब हम कुछ मसाले फ्लेवरफुल डालेंगे। तो ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर थोड़ा सा अच्छा आता है, तीखा बिल्कुल नहीं होता है। तो ये धनिया पाउडर, कलर के लिए हल्दी पाउडर, और अब हम डालेंगे अजवाइन, क्योंकि ये मतलब इसका स्वाद बहुत टेस्टी होता है और ये खाना बहुत जल्दी डाइजेशन करता है। ये हींग दो से चार पिंच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, इसको हम मिक्स करेंगे। अभी हमने इसमें पानी नहीं ऐड किया है, ये देखिए अब हमने पानी इसमें ऐड किया है। तो बाइंडिंग के लिए इतना हमें पानी ऐड करना है, इसीलिए धीरे धीरे पानी ऐड करना है, जिससे कि हमें बहुत लिक्विडी फॉर्म नहीं चाहिए और बहुत टाइट नहीं चाहिए। तो हल्का हल्का सा पानी ऐड करेंगे। देखिए करीब चार से पाँच स्पून हमने पानी इसमें ऐड किया हुआ है। तो ये देख सकते हैं हमारा डो बनने लगा है। तो बस हमें इसी तरह से चाहिए, देख सकते हैं। ये देखिए, क्योंकि पालक इस समय ठंड में बहुत अच्छे से आ रही है और पालक हमारे लिए कितनी ज़रूरी है आप सब जानते होंगे, बच्चे ऐसे नहीं खाते। इसी तरह से आप बना करके दें तो बच्चे खाएंगे। ये देखिए हमने एक स्पून ले रखा है बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा लिया हुआ है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें, जो कि ये हमारा बेक कर, करने में काम आएगा और ये काफ़ी अच्छा फ्लफ़ी बनेगा, फूल कर आएगा। तो ये देखिए इस तरह से एक हमने ले ली है जाली, जिसमें हमने लगाया हुआ है घी। आप ऑयल या फिर मस्टर्ड ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं, ग्रीस कर सकते हैं किसी भी चीज़ से।
तो ये देखिए, इस तरह से हम लेंगे थोड़े से अपनी जो हमने बना के रखा था डो, थोड़ा सा बैटर लेंगे, उसको हम एक सिलेंडर आकार से बनाएंगे, बहुत मोटा भी नहीं और बहुत पतला भी नहीं, इस तरह से देख सकते हैं। तो इसी तरह से बना लेंगे अच्छे से और अपनी ग्रीस करी हुई छन्नी में रखेंगे। ये देख सकते हैं, आपके पास अगर स्टीमर हो तो आप उस स्टीमर में भी बना सकते हैं। इसी तरह से बन चुके हैं। तो ये देखिए, हमने पानी पहले ही रख दिया था दो ग्लास के करीब, जो कि बॉयल होने लगा है। तो इसमें हम रखेंगे अपनी वही छन्नी जिसमें हमने मुठियाँ बनाकर रखी हैं और इसको हम ढक करके पंद्रह मिनट छोड़ देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर, जिससे कि अच्छे से पक जाए। तो देखिए पंद्रह मिनट बाद ये देखिए इतनी ज़्यादा ये फूल गई है कि इसके पास में देख सकते हैं आप कि क्रैक्स भी आ गए हैं फूलने की वजह से और इसमें बिल्कुल स्पेस नहीं रह गया है। तो इसको हम वैसे ही छोड़ देंगे दस मिनट के लिए, जिससे कि ये ठंडा हो जाए। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है और अब इसके हम निकाल करके रख लेंगे। और देखिए फ्लफ़ी तो कितने हैं, ये देखिए हम दिखा रहे हैं आपको हाथ से। तो इनको करेंगे कट, मगर वीडियो छोड़कर मत जाइएगा क्योंकि अभी हमें आपको दिखाना है कि कितना टेस्टी और इतना यम्मी कैसे बनाएं, जिससे कि बच्चे बिल्कुल छोड़ कर ना जाएं, बहुत अच्छे से खाएंगे ये। तो देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया है। ये देखिए इसके स्पंज देख सकते हैं आप, कितना स्पंजी है। ये देखिए, तो हम इसी तरह से कट करेंगे और इसके बनाएंगे हम छोटे छोटे पीसेस। देखिए उस तरह से हमने कट कर लिया था। अब हम इसको बीच से कट कर देंगे, जिससे कि इससे छोटे से छोटे पीस कट जाएंगे। क्योंकि हम आगे जो काम करने वाले हैं वो आप देख सकते हैं, जो कम ऑयल खाना पसंद करते हैं वो तो ऐसे ही खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर हम इसको थोड़ा सा और अच्छा बनाएंगे, अट्रैक्टिव बनाएंगे। तो देखिए चार से पाँच कलियां लहसुन की ले ली हैं, चार तीन हमने ले लिए प्याज मीडियम साइज़ के और एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो इनका भी हम बना लेंगे पेस्ट। ये देखिए पेस्ट हमारा बनकर तैयार है। तो चलिए इसे बनाते हैं नए तरीके से। ये हमने ले ली अपनी कढ़ाई, जिसमें हमने दो से तीन स्पून डाल दिया है ऑयल, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, इसको तड़कने देंगे। और अब हमने डाली हुई हींग चार से पाँच पिंच, क्योंकि इन सब चीज़ों में हींग वगैरह बहुत अच्छी अच्छा टेस्ट देती है। अब ये हमने अपना मसाला जो हमने पीस करके रखा था, प्याज, लहसुन और अदरक का, मिर्च नहीं ऐड करी है। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। हमने muthia बनाते समय मिर्च ऐड करी थी, इसलिए हमने इसमें नहीं ऐड करी, क्योंकि बच्चों को तीखा नहीं पसंद है। तो ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि ये तीखा नहीं होता है और कलर भी अच्छा आता है। तो ये देखिए हल्दी पाउडर। अब ये हमने लिया हुआ है एक स्पून के करीब चिल्ली सॉस, सोया सॉस एक स्पून। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए दो स्पून या टेस्ट के अनुसार आप डाल सकते हैं टमाटो सॉस, जो कि हमने इसमें डाल रखा है दो स्पून। तो देखिए सॉसेज हमारे कटोरी में लगे हुए हैं, इसलिए हमने डाल दिया है दो से तीन स्पून पानी और अपना ऐड कर दिया है इसी में। ये पिज़्ज़ा सीजनिंग, जो कि इसमें पिज़्ज़ा का भी टेस्ट आएगा, तो थोड़ा सा हमने डाल दिया है एक स्पून के करीब। मिक्स कर देंगे। देखिए ये सारे सॉसेज हमारे इसमें पक गए हैं। तो अब हम ऐड करेंगे पानी, जो कि दो से तीन स्पून के करीब पानी है। ये देखिए अब इससे हम मिक्स कर देंगे, क्योंकि हमारी muthia जो है वो ड्राई है, तो वो हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए अजीनोमोटो आपके पास अगर ना हो तो आप मिक्स तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मिक्स कर दिया है हमने। अब हम अपनी muthia जो हमारी ठंडी हो चुकी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इससे ये muthia बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बन जाएंगी। देखिए इनको मिक्स करेंगे मगर हल्के हाथों से, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पंजी हैं तो ये टूट सकती हैं इस वजह से। तो ये देखिए हमने इनको किया मिक्स और अब करेंगे हम इनको सर्व। आप हरी धनिया डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं, लेकिन वो खुद ही इतनी ग्रीन ग्रीन थी, इस वजह से हमने हरी धनिया नहीं ऐड करी है। तो चलिए सर्व करते हैं। ये देखिए गाइस हमारी यम्मी टेस्टी पालक की muthia बनकर रेडी हैं। तो इन्हें हमने सर्व किया है इस तरह से। देखिए इसके साथ टमाटो सॉस या किसी और सॉस या चटनी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये खुद ही इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी है, जो कि बनकर रेडी हुई हैं। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। देखिए इसमें हम फॉक डाल रहे हैं तो कितना यम्मी और स्पंजी है, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। तो प्लीज़ अपने कमेंट हमें ज़रूर बताएं।